शिक्षा के बदलते परिवेश में स्कूली छात्रों के लिए टेक्निकल एजुकेशन का महत्व। सभ्यता के आरंभ काल से, अर्थात तीन हज़ार वर्ष पूर्व से हम लोग पढ़ते एवं पढ़ाते आ रहे हैं कि किसी त्रिभुज निर्माण के लिए हमें तीन पोस्टुलेट्स, जिन्हें एस ए एस, ए एस ए और एस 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 भी कहते हैं, आवश्यक हैं। इन तीन हज़ार वर्षों में ज्योमेट्री के तीन पोस्टुलेट्स के आधार पर बहुत सी साइंटिफिक थियरीज और इंस्ट्रूमेंट्स का निर्माण हुआ। 2008 में एक नए कंसेप्ट की खोज हुई जिसके अनुसार त्रिभुज की दो भुजाओं के बीच का एंगल भुजाओं के मान से कंप्यूट किया जाने लगा। इस नए कंसेप्ट को ग्लोबल मैथ के नाम से जाना जाता है एवं इसे एचआरडी मिनिस्ट्री न्यू दिल्ली के कॉपीराइट डिवीजन में रजिस्टर किया गया है। नए कॉन्सेप्ट के द्वारा बहुत सी साइंटिफिक और मैथमेटिकल थियरीज में क्रांतिकारी परिवर्तन आया है। मैथ लैब ट्यूटर्स, हम ऊपर स्पष्ट कर चुके हैं कि 21वीं सदी में नई तकनीक से किसी ट्रायंगल की दो भुजाओं के बीच का एंगल ज्ञात किया जा सकता है। नए ज्ञान के उपयोग से स्कूली छात्रों की मैथ लैब एक्टिविटीज़ द्वारा गणित के सभी प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच में बदलाव आया है। जैसे अब त्रिभुज मात्र दो एलिमेंट्स और क्वाड्रिलेटरल पाँच एलिमेंट्स के बदले अब केवल तीन एलिमेंट्स से बनाया जा सकता है। तात्पर्य यह है कि नए शोध से ज्योमेट्रिकल फिगर्स निर्माण की विधि में क्रांतिकारी परिवर्तन आया है और इस नए ज्ञान को छात्रों तक पहुंचाना अति आवश्यक है।
Target market. एक कक्षा छठवीं से बारहवीं तक के सभी स्कूली छात्र। दो सभी कोचिंग संस्थान और ट्यूशन शिक्षक। तीन प्रैक्टिसिंग लैंड सर्वेयर, इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट्स के संस्थानों में नौकरी प्राप्त करना। चार व्यवसाय विस्तार में रुचि रखने वाले बिजनेसमैन नए शैक्षिक उत्पादों के फ्रेंचाइजी वितरक जैसे यूनिट स्लोप ग्राफ वर्कबुक की मार्केटिंग, डीएलएस उपकरण की होलसेल या रिटेल मार्केटिंग। पाँच आईपीआर प्रस्ताव की आवेदक टीम के सदस्य बनने में रुचि रखने वाले रिसर्च स्कॉलर्स के लिए सुनहरा अवसर। ग्रेजुएट्स इनोवेटिव इंटरप्राइजेज, शैक्षिक प्रोडक्ट्स मार्केटिंग। एक क्या आप पुस्तक विक्रेता दुकानों से जुड़े हैं? दो तो आप उन्हें निम्नलिखित शैक्षिक उत्पादों की एजेंसी देकर व्यवसाय के विस्तार में सहयोग कर सकते हैं।
आई यूनिट स्लोप ग्राफ कार्यपुस्तिका। टू इंटेलिजेंस बूस्टिंग प्लेवे पहेलियों पर आधारित खेल सामग्री। G Mate Foundation connects people in online network for jobs and help them to market new educational products. Please subscribe the channel.
Phone 975 503 9605 WhatsApp 934027089.
नए आईपीआर उत्पाद की शेयर होल्डिंग्स। नए आईपीआर पर आधारित प्रोडक्ट्स का व्यवसाय लंबे समय तक वित्तीय लाभ प्रदान करता है, क्योंकि प्रमोटर्स 20 साल की अवधि के लिए कानूनी रूप से मोनोपोलिस्टिक मार्केटिंग का आनंद लेते हैं। यूनिट स्लोप ग्राफ वर्कबुक मानव संसाधन विकास मंत्रालय, नई दिल्ली में पंजीकृत आईपीआर से डिराइव्ड है। प्रस्तावित व्यावसायिक गतिविधि निम्नलिखित शेयर होल्डिंग के लिए प्रमोटरों को आमंत्रित करती है। पोजीशन एक, पचास के। पोजीशन दो, पच्चीस के। पोजीशन तीन, पंद्रह के। पोजीशन चार, दस के। संपर्क करें। जी मेट फाउंडेशन, दुर्ग, छत्तीसगढ़। फोन नौ सात पाँच पाँच शून्य तीन नौ छः शून्य पाँच, व्हाट्स ऐप नौ तीन चार शून्य दो सात शून्य आठ नौ। जी मेट फाउंडेशन, दुर्ग, छत्तीसगढ़ नया स्टार्टअप खोलने के लिए आईटीआई एंटरप्रेन्योरशिप का प्रशिक्षण देता है। इंटर्नशिप के विवरण है। एक, ट्रेड का नाम आईटीआई एंटरप्रेन्योरशिप। दो, शैक्षणिक योग्यता किसी भी विषय में ग्रेजुएट। तीन, ट्रेनिंग अवधि एक वर्ष। चार, मासिक भुगतान प्रशिक्षण अवधि के दौरान पाँच हजार रुपये। पाँच, प्रशिक्षण के बाद नौकरी विकल्प जी मेट फ्रेंचाइजी केंद्रों में प्रबंधक या व्यक्ति अपना उद्यम स्थापित करने के लिए स्वतंत्र है। जी मेट फाउंडेशन हर तरह का सहयोग करेगा। आईटीआई एंटरप्रेन्योरशिप प्रशिक्षण पाठ्यक्रम। एक नए एजुकेशनल प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग। दो डिजिटल भूमि सर्वेक्षण डीएलएस उपकरण की मार्केटिंग। प्रदेश के जल संकट को दूर करने के लिए राष्ट्रीय महत्व की परियोजना जैसे Jal Jeevan mission Chhattisgarh model GMAT foundation द्वारा प्रस्तावित है। ईश्वर ने हमें आधा जल चक्र दिया है और पाइपलाइन नेटवर्क से पानी को नदी के उद्गम स्थल तक पंप की सहायता से पहुंचाकर जल चक्र को पूरा किया जा सकता है।
रास्ते में उपयुक्त ऊंचाई पर विशाल समुद्री जल झील का निर्माण करके संग्रहित पानी से नमक निकालने के संयंत्र लगाए जाएंगे। नमक मुक्त पानी को राज्य में बहने वाली नदियों में छोड़ा जाएगा। इससे नदी और जमीन के जलस्तर में किसी भी मौसम में कमी नहीं होगी। यह सोचने का विषय है कि करोड़ों लोगों को रोजगार देने वाली इस सोशल इंजीनियरिंग परियोजना को छत्तीसगढ़ सरकार ने अभी तक क्यों नहीं लागू किया है। श्री राहुल जी से अनुरोध है कि वे छत्तीसगढ़ राज्य को खुशहाल बनाने और करोड़ों लोगों को रोजगार देने वाली प्रस्तावित योजना को प्रदेश में लागू करवाएं, जिससे लोगों को रोजगार मिल सके। कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे जीवन की उपलब्धियां। सिविल इंजीनियरिंग में सर्वोच्च डिग्री प्राप्त करने के बाद देश विदेश में प्रतिष्ठित संस्थानों में उच्च पदों पर काम किया है। कई किताबें और तकनीकी पत्र लिखे हैं। कई शोधार्थियों का मार्गदर्शन भी किया है। गणित में उल्लेखनीय रिसर्च के अनुसार त्रिभुज की रचना में मात्र तीन एलिमेंट्स आवश्यक है। इस नई अवधारणा से त्रिभुज बनाने की तीन हजार साल पुरानी धारणा बदल गई है। एकेडमिया डॉट एड्यू दुनिया भर के शिक्षाविदों और शोध विद्वानों के लिए सबसे उपयोगी मंच है। हाल ही में 640 शोध विद्वानों ने मेरे लेख का उल्लेख किया है। अपने कार्यकाल में मैं नई खोज से उत्पन्न नए रोजगार के सोर्सेज और enterprises ग्रेजुएट्स तक नहीं पहुंचा सका, किंतु आशा करता हूं एक दिन लोग नई खोज का महत्व समझेंगे।